कुछ ही दिन पहले अभी हमने स्वतंत्रता दिवस को मनाया। पूरे देश में इस बात पे सबसे ज़्यादा चर्चा हुई कि आखिर इतने दिनों में हम स्वतंत्र होने के बावजूद भी किन किन चीज़ों में असल मायने में आज़ादी पा पाए हैं। लेकिन सबसे कम जो चर्चा हुई वो इस बात पे कि आखिर ये आज़ादी है क्या, आखिर स्वतंत्रता हम किसे कहते हैं। अगर अंग्रेजी भाषा में हम बात करें तो freedom, इंडिपेंडेंस, लिबर्टी, क्या ये तीनों एक ही चीज़ों के मायने सेम हैं या नहीं? तो आज हमारे सामने सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर freedom जिसे हम कह रहे हैं, जिसको हम इंडिपेंडेंस कह रहे हैं, या फिर जब हम लिबर्टी की बात कर रहे हैं, तो इससे हमारा क्या मतलब है? क्या सब कुछ होने के बावजूद भी सब लोग free हैं या नहीं? क्या अमेरिका जैसा देश जो अपने आप को सबसे ज़्यादा सिविल राइट्स के मायने में सबसे आगे मानता है, क्या वहाँ पे भी ट्रू सेंस में freedom है या नहीं? तो अगर हम सही मायने में एक एग्जाम्पल के हिसाब से समझना चाहें तो अगर मैं आपके सामने एक कैमरे के माध्यम से रूबरू हो रहा हूँ तो मैं उधर नहीं देख सकता हूँ। इसका मतलब ये है कि मेरी आंखें आपके सामने ही होनी चाहिए, तो मैं free नहीं हूँ इस समय जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ। तो इस freedom को समझते हैं। आप देख रहे हैं Prashant Kumar को Underground Philosophies में। Freedom को दो तरह से समझा जा सकता है। पहला तरीका कि जब भी कभी कोई external ऑब्जेक्ट, external मीन्स या सिचुएशन, जिसको हम हिंदी भाषा में बाहरी माध्यम, बाहर की चीज़ों के द्वारा हम रुकावट पाते हैं, तो उसको हम लोग कहेंगे कि एक तरह से आप अनफ्री हैं। सपोज़ करिए जब भी कभी आप कैंपस में आ रहे हैं, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जैसे कैंपस में आ रहे हैं, और आपको दरवाजे में ही रोक दिया जाए, कहा जाए कि ये सिक्योरिटी की वजह से है, इसका मतलब है कि आपको इक्वल एक्सेस नहीं है एक विश्वविद्यालय में। अगर हम एडमिशन के माध्यम से देखा जाए तो क्या उड़ीसा के कालाहांडी में रहने वाले इंसान और दिल्ली विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले सेम इंसान की जो सिचुएशंस रही हैं, उसके हिसाब से एंट्रेंस एग्ज़ाम देने में क्या दोनों सेम तरीके से free हैं या नहीं? अगर हम दूसरे मायने में बात करा जाए तो भारत में जिस हिसाब से कास्ट सिस्टम चल रही है, मंदिर में जाने पर एक विशेष तरह की कास्ट को रोका जाता है, तो इस तरह से वो लोग सारे अनफ्री हुए। तो जब भी कभी हम इंडिपेंडेंस की बात करते हैं, खासकर देश के रेफरेंस में, कि हम 15 अगस्त 1947 को जब आज़ाद हुए तो किस तरह से हमें आज़ादी मिली, तब हम बात करते हैं कि हमारे ऊपर किसी और का अधिकार था, यानी जो भी हमारे राइट्स थे, हमें कहाँ जाना है, हमें किस तरह से रहना है, ये सब डिसाइड किया जाता था किसी दूसरे देश के लोगों के द्वारा। वो डिसाइड करते थे कि हम किस आधार पर अपने राइट्स को डिमांड करेंगे, वो डिसाइड करते थे कि हमारा एजुकेशन सिस्टम क्या होगा, वो डिसाइड करते थे कि हम किस किस जगह पे जा सकते हैं या नहीं। यानी एक external इंटरफेरेंस था जिसकी वजह से हमें दिक्कतें आती थीं, जिसकी वजह से हम अपने आप को अनफ्री करते थे। तो जब हम आज़ाद हुए तो हमने उस तरह के इंटरफेरेंस से बच गए। लेकिन अगर हम केवल इस तरह की बातें रखें कि हम जब पुराने अपने संस्कृति को देखते हैं, अपने पूरे इतिहास को देखते हैं, तो क्या हमारे ही लोगों ने हमको स्वतंत्र नहीं रखा? इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल मिलता है कास्ट सिस्टम। और कास्ट सिस्टम में खासकर तब जब कास्ट को एक ऑक्यूपेशन के साथ जोड़ दिया गया, यानी अगर एक कास्ट का इंसान कोई उसका काम करता है तो सपोज़ करिए अगर हम मान लेते हैं कि ब्राह्मण का काम सिर्फ पुजारी का काम है, तो वो बाकी सारे कामों से नज़रअंदाज कर दिया जाता है, यानी वो बाकी सारे काम नहीं कर सकता है। लेकिन खासकर क्योंकि जब कास्ट सिस्टम में हम बात करते हैं तो एक व्यक्तिगत कास्ट को सबसे ऊपर रखा जाता है, यानी वो सारे काम कर सकता है, लेकिन जो नीचे वाले कास्ट के लोग हैं वो नहीं कर सकते हैं। तो हम देखेंगे कि संस्कृत में ही हमारे लोग हम ही लोगों पे अनफ्री करते रहे, यानी वहाँ पे आज़ादी जैसी चीज़ें नहीं देखने के लिए, और आज़ादी के इतने लंबे समय के बाद भी हम उस तरह से आज़ादी नहीं पा पाए हैं। तो जब नेहरू ने अपना पहला भाषण दिया तो उसमें सही मायने में उन्होंने यही कहा कि राजनीतिक तौर पे हम स्वतंत्र तो हो गए हैं, लेकिन बाकी सामाजिक तौर पे, आर्थिक तौर पे या हम पर्यावरण के तौर पे कहें तो हम अभी स्वतंत्र नहीं हुए हैं। तो इस तरह की एक स्वतंत्रता की हम बात करते हैं। और क्योंकि ह्यूमन बॉडी यानी स्पेशल हम लोग जहाँ भी कहीं एग्जिस्ट करते हैं, यानी स्पेस एंड टाइम में जब भी कभी हम एग्जिस्ट करते हैं तो हमारी लिमिटेशंस होती हैं। तो external freedom शायद कंप्लीट सेंस में पॉसिबल नहीं है। तो जैसे मैं अभी यहाँ पे खड़ा हूँ तो मैं डेफिनेटली एक ही समय में कानपुर, उत्तराखंड, हिमाचल या गोवा जैसी जगह में नहीं हो सकता हूँ। ये मेरी स्पेशियल लिमिटेशंस हैं। और जब भी कभी हम इस लिमिटेशन की बात करते हैं तो इसे हमें एग्जैक्ट freedom सेंस में बात नहीं देखना चाहिए, क्योंकि वो freedom हम तब देखने की कोशिश करते हैं जब हम एक पर्टिकुलर ढांचे के अंदर बन चुके होते हैं, यानी इंसानी जीवन के हिसाब से हम अपने आप को freedom कैसे देख पाते हैं। तो इस तरह की एक freedom है। दूसरी freedom हम किस बारे में बात कर सकते हैं? जब हम थॉट के प्रोसेस में बात करते हैं, इसके लिए हमारे सामने दो thinker की हम बात कर सकते हैं। एक केसी भट्टाचार्य, जिन्होंने अपने ही एक आर्टिकल में स्वराज इन आइडियाज़ में इस तरह से बात की कि कैसे हम अपने आइडियाज़ में free हो सकते हैं। और आइडियाज़ में free होने का बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि क्योंकि हमने कुछ आइडियाज़ बाहर से लिए हैं, let's say that कि डेमोक्रेसी एक जैसा कॉन्सेप्ट हो गया, सेकुलरिज्म हो गया, ये सारे कॉन्सेप्ट हमने बाहर से लिए हैं, तो हम अपने आप को आज़ाद करने के लिए इन सारे आइडियाज़ को छोड़ दें, या फिर हम ये कहें क्योंकि संस्कृति हमारी है हम उन आइडियाज़ की तरफ जाते रहें। ये टिपिकल सेंस में एक डॉगमेटिज्म होगा। और जब भी कभी हम किसी एक डॉगमेटिज्म में जाते हैं, यानी पूर्वाग्रहों से ग्रसित हो जाते हैं, तब हम आज़ादी के दूसरे मायने में एक साथ नहीं हो पाते हैं। इसका एक एग्जाम्पल देते हैं। सपोज करिए मैं एक धर्म से बिलोंग करता हूँ, उस धर्म के अपने कुछ कॉन्सेप्ट हैं। जैसे मैं ये कह सकता हूँ कि हम हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं तो हमारे हैं कि हमें अपने सीनियर्स का रिस्पेक्ट करना चाहिए, यानी गुरु, बड़े लोगों का सम्मान करना चाहिए।
तो जब भी कभी हम जाते हैं और हम देखते हैं कि कहीं बड़े लोगों का सम्मान नहीं होता है, यानी जो चरण स्पर्श या पैर छूकर होता है, जब हम नहीं देखते तो हमें लगता है कि शायद यहाँ गलत हो रहा है कुछ। तो इस तरह की जब हम आइडियोलॉजी या इस विचार के थ्रू देखने की कोशिश करते हैं तो शायद हम वहाँ पे free नहीं होते हैं, क्योंकि उस तरह के विचार से हम आगे की तरफ नहीं देख पाते हैं। तो जब भी कभी हम रियल सेंस में बात कर रहे होते हैं तो क्या हम अपने आइडियाज़ को खुद क्वेश्चन करके ये सोच सकते हैं कि आने वाले जो भी एक्ट हो रहे हैं या कोई दूसरा दूसरी विचारधारा से कोई एक्ट कर रहा है, तो क्या हम उसको एक पैरामीटर यानी अपने आइडियोलॉजी के पैरामीटर से हट कर देख सकते हैं या नहीं? तो वो एक दूसरी तरह की freedom हो जाएगी। इन्हीं दो तरह की freedom को लेकर बात करते हैं इजाया बर्लिन। उनके, उनकी जो आर्टिकल है, बेसिकली उन्होंने एक लेक्चर दिया था टू कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी का, जिसको बाद में पब्लिश किया गया, करीबन 46 पेज का आर्टिकल, और वो पेज अलग हो सकते हैं फॉन्ट के हिसाब से, लेकिन उस आर्टिकल में उन्होंने इसी दो तरह के कॉन्सेप्ट की बात की कि आखिर freedom क्या है। एक को पॉजिटिव लिबर्टी का नाम दिया गया, एक को निगेटिव लिबर्टी की बात किया गया। निगेटिव लिबर्टी की बात हम तब करते हैं जब कोई एक external ऑब्जेक्ट के थ्रू हमारे ऊपर, अ, रुकावट लगाई जाती है, और पॉजिटिव freedom की बात तब हम करते हैं जब हम हमारी freedom हम ही रोक रहे होते हैं, और उसमें सबसे बड़ा रोल होता है कि जब हम किसी भी एक विचार को बिना कुछ सोचे समझे एक्सेप्ट कर लेते हैं और उसी विचार की वजह से हम आने वाले जजमेंट्स, आने वाले एक्शन को जज करना शुरू करते हैं। तो ये दो तरह की freedom की हम बात कर सकते हैं। लेकिन इसके बियॉन्ड एक तरह की freedom होती है जिसके बारे में हम शायद ही कभी चर्चा करते हैं। तो अगर हम इंडियन फिलोसफी के हिसाब से बात करें तो जब भी कभी हम ब्रह्मन की बात करते हैं तो वो freedom की बात हम स्पेस एंड टाइम के बियॉन्ड जाने की बात करते हैं, या फिर अगर हम फिजिक्स की बात करें तो एस्ट्रल स्पेस नाम की एक चीज़ होती है जिसको हम बात कर रहे होते हैं, यानी एक ऐसा स्पेस शायद जिसको हम कल्पना नहीं कर पाते हैं। या फिर नीत्शे की भाषा में अगर हम बात करें तो जब वो कहते हैं कि हम बियॉन्ड गुड एंड इविल जाना चाहिए, यानी इन दोनों के जो कैटेगराइजेशन है उसके बियॉन्ड हमें जाने की बात करनी चाहिए। तो क्या freedom और un)freedom के बियॉन्ड भी हम एक ऐसी जगह देख सकते हैं जहाँ पे हम एक नए तरीके की स्वतंत्रता की बात कर सकें? तो जैसे ही मैंने आपको freedom का एक कॉन्सेप्ट बताया, ऑलरेडी हमने उस कॉन्सेप्ट के थ्रू देखना शुरू कर दिया। इसका मतलब ये है कि बाकी जितने भी कॉन्सेप्ट हो रहे हैं उससे हम नहीं देख पा रहे हैं, यानी हमारी freedom एक ही कॉन्सेप्ट से रिस्ट्रिक्ट होती जा रही है। और इस तरह की जब हम बात करते हैं तो सबसे बड़ा सवाल हमारे सामने ये आता है, तो क्या किसी भी रियल सेंस में हम freedom पा सकते हैं, या फिर freedom को हमेशा किसी न किसी से जोड़ के देखना चाहिए? जैसे freedom to equal education, freedom to do whatever I want, freedom to roam around in the country और एनीवेयर। तो इस तरह की चीज़ों के बारे में हमें देख के काम करना चाहिए, या एक और freedom की हम बात कर सकते हैं जो विचारों और external दोनों से बियॉन्ड जाके बात कर सकते हैं। शायद साइलेंस को कहा जाता है सबसे बेहतर freedom का मौस। जब हम इस बात को समझ जाते हैं कि जैसे ही हम कुछ बोलते हैं उस रेफरेंस के हिसाब से बाकी नहीं चीज़ें बोलने के हिसाब से हम रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं। शायद बुद्धा इसीलिए साइलेंट थे। आप देख रहे थे Prashant Kumar को Underground Philosophies में।